नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल OneExam.in पर। मैं आपका दोस्त, आपका मेंटर भरत सिंह राठौड़। आज की जो क्लास जो हमने RSMSSB की जो टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करी थी, उसी के अंदर हमने एक स्टेप आगे करते हुए उन सबको हमने topicwise कर दिया है। topicwise करने का कारण ये हुआ कि जो टॉपिक्स आपके रिलेटेड है RSMSSB के जितने भी अधीनस्थ बोर्ड के जितने भी एग्जाम्स हो, उसमें topicwise आपकी तैयारी अच्छी हो या पर्टिकुलर उन टॉपिक से कितने सवाल पूछे गए हैं इसकी जानकारी आपको हो, और किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं और कितने सवाल बार-बार रिपीट होते हैं, और वो सारे के सारे topicwise. वैसे सब्जेक्ट वाइज हम कर चुके हैं इसको ऑलरेडी, पहले पूरा कर चुके हैं, टेस्ट वहाँ पे अपलोडेड भी है और बच्चों ने वहाँ पे सब्सक्राइब भी कर लिया है। और जो बच्चे नहीं कर पाए हैं वो अभी भी कर लो, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहने वाले आपके आने वाले अधीनस्थ बोर्ड के जितने भी एग्जाम्स हैं उनके अंदर बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। अब हमने उसी के आगे स्टेप आगे बढ़ाया है और हमने इन सबको topicwise करने का एक प्रयत्न किया है। और topicwise करते हुए हम, जैसे कि टॉपिक आपके सामने है लोक देवता, लोक देवी देवता के कितने सवाल अधीनस्थ बोर्ड ने अभी तक के एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं, उन सबके ऊपर हमने एक टेस्ट सीरीज उसके ऊपर काम चल रहा है और वो अपलोड उसी कोर्स में अंदर, जो कोर्स पहले से वहाँ पे अवेलेबल है हमारे OneExam.in की ऐप के अंदर, वहीं पे ही ये क्या हो जाएगा, वापस अपलोड वहीं पे ही हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारा टीम लगी हुई है और सबको topicwise करने के इसी प्रयास में है, और इन्हीं topicwise करते हुए इनके क्वेश्चन सॉल्व करवाने की या यहाँ पे मैं आपके साथ चर्चा करने की एक प्रयत्न, एक कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो शुरू करते हैं। आज लोक देवता को देखते हैं, लोक देवता के कितने क्वेश्चंस आ रखे हैं, लोक देवता के कितने क्वेश्चंस पूछ रखे हैं अधीनस्थ बोर्ड ने अपने जितने भी एग्जाम, जित, जितने अधीनस्थ बोर्ड ने जितने भी एग्जाम करवाए उन सब के अंदर, ठीक है। एक एक करते अपन देखते हैं, बहुत ही इजी तरीके से सवाल है और ये सवाल ही रिपीट हो रहे हैं, ये भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। उसके साथ साथ इन सवाल के बारे में थोड़ा थोड़ा जो जो आएंगे उनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कशन करेंगे। हिस्ट्री की क्लास एक और दो मैं डाल चुका हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे OneExam.in के बैनर तले। और अब ये जो क्लास है ये है अपने लोक देवता topicwise मैं लाने की कोशिश करूंगा। वहाँ पे तो मैंने सब साथ में ले लिया था, अब यहाँ पे topicwise पढ़ाने की कोशिश करूंगा। लोक देवता, लोक देवता हो जाए, चाहे नाट्य हो जाए, नृत्य हो जाए, संगीत हो जाए, चाहे सभ्यता हो या साहित्य हो या संत हो, राइट, ये सब चीज़ें कला संस्कृति के अंदर आती है। सब किसमें आती है? कला और संस्कृति के अंदर, जिसको हम बोलते हैं arts and culture. Arts and culture subject के अंदर आती है। आर्ट्स एंड कल्चर के भी मैं डाल चुका हूँ एक पूरा उसमें कॉम्बाइन, और अब इसको हम topicwise कर रहे हैं। टॉपिक्स के अंदर अलग अलग हमने कोई दस बारह टॉपिक बनाए हैं, उस बारह टॉपिक के अंदर सारे क्वेश्चन को अलग अलग किया जा रहा है कि भाई लोक देवताओं के कितने क्वेश्चन हैं उन्हीं को आपको बताया जाए और उन्हीं का एक टेस्ट सीरीज आपके सामने लाई जाए, ठीक है। वो उसी के अंदर जो कोर्स ऑलरेडी OneExam के ऊपर है उसी के अंदर ये इंक्लूड रहेगा, ठीक है। जैसे जैसे पूरा होता जाएगा मैं वहाँ पे अपलोड करता हुआ चलूंगा, ठीक है। आपको समझना है पहली बात, लोक देवता टॉपिक किस में है? आर्ट एंड कल्चर में। आर्ट एंड कल्चर यानी कला और संस्कृति।
कला और संस्कृति के अंदर, ठीक है। इसी के अंदर लोक देवता है और लोक देवता को कॉमन पढ़ते हुए चल रहे हैं, लोक देवी देवता, ठीक है, दोनों आ जाएंगे, देवी देवता दोनों इसमें आ जाएंगे, ठीक है। चलो पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक देवता का प्रतीक है? देखिएगा, खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक देवता का प्रतीक है, ये पूछा गया है कनिष्ठ अनुदेशक फिटर सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के अंदर। तो खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक देवता से प्रतीक है? तो इसका आंसर है गोगा जी। किससे? गोगा जी। गोगा जी के बारे में मैं उस हिस्ट्री क्लास के अंदर भी बता चुका हूँ, पूरा एक ब्यूरो दे चुका हूँ, ब्रीफ में बता चुका हूँ कि गोगा जी क्या क्या है। गोगा जी को और कौन से नाम से पुकारा जाता है कि सर जाहर पीर के नाम से पुकारा जाता है, जहीरा पीर के नाम से पुकारा जाता है और उसको गोगा महाराज के नाम से पुकारा जाता है। मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ, आप लोगों को मुझे पता है, आप लोगों ने तैयारी की है, अलग अलग जगह से आपने पढ़ाई करी है, कोई बात नहीं, उसी पढ़ाई को हम यहाँ पे एक तरीके से रिवीजन क्लास मान लो, एक तरीके से फटाफट वो जो क्वेश्चन आस्क कर रखे हैं, पूछ रखे हैं, उन्हीं को हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वापस सारी चीज़ों को रिवाइज कर रहे हैं एक तरीके से। आपको अलग अलग क्वेश्चन देखने की जरूरत नहीं, मैं उनको पहले तो सब्जेक्ट वाइज किया, अब मैं उनको topicwise कर रहा हूँ। तो जैसे आपकी तैयारी वैसे आप उसको अटेम्प्ट, टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। तो गोगा जी, और साथ साथ में चीज़ें मैं बता दूंगा, जाहिर पीर भी कहा जाता है, जहीरा पीर, गोगा महाराज भी कहा जाता है। हाँ, कहीं गलती हो तो मुझे आप सुधार सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। शीश उनका गिरा था जिसको बोला गया था क्या, शीर्ष मेड़ी। क्या बोला गया था? शीर्ष मेड़ी। और जहाँ उनकी समाधि है, जहाँ कहते हैं उनका धड़ गिरा था, समाधि है, उनको बोला जाता है गोगा मेड़ी, ठीक है। और उसका दूसरा नाम क्या है? दूर मेड़ी। गोगा मेड़ी को दूसरे नाम से क्या पुकारा जाता है? दूर मेड़ी। ये सब बता चुका हूं मैं वहां पे, आप क्लास उसको देख सकते हो। जन्म इनका हुआ था चूरू में, ददरेवा। कई बार आज सवाल है, कई बार पूछा गया, जिसका दूसरा नाम क्या है? दंतखेड़ा। दूसरा नाम क्या है? दंतखेड़ा। ओके, इनका प्रतीक क्या है? इनका प्रतीक खेजड़ी वृक्ष है। खेजड़ी वृक्ष की पूजा की जाती है। और ये गोगा जी महाराज किसके समक्ष हुए थे? स, समकालीन में हुए थे, ये हुए थे महमूद गजनी। ये सवाल भी आ चुका है, गजनवी, ठीक है, महमूद गजनवी के समक्ष समकाल में हुए थे, ठीक है। ओके, तो ये इस तरीके का सवाल, ये वापस सवाल रिपीट होंगे, मैं आपको बताऊंगा अभी आगे आगे चलते जाए। सेकंड क्वेश्चन, तिलवाड़ा पशु मेला किस लोक देवता के स्मृति में आयोजित किया गया है? इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। तिलवाड़ा पशु मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित किया गया है? तो मल्लीनाथ जी, मल्लीनाथ जी जो लोक देवता है उनकी स्मृति में तिलवाड़ा पशु मेला किया जाता है। तिलवाड़ा पशु मेला को दूसरा नाम क्या है? उनका नाम तिलवाड़ा पशु मेला को दूसरे नाम से भी जानते हैं, उनको बोलते हैं मल्लीनाथ पशु मेला।
के नाम से भी बोलते हैं, जो तिलवाड़ा में होता है तो उसको नाम फिर बोल दिया गया तिलवाड़ा पशु मेला। तिलवाड़ा के अंदर होता है। तिलवाड़ा कहाँ पे है कि सर तिलवाड़ा बाड़मेर में है, बाड़मेर की सिवाना तहसील के अंदर। कहाँ है? सॉरी पचपदरा में, बाड़मेर की पचपदरा तहसील के अंदर है तिलवाड़ा, ठीक है। और मल्लीनाथ जी, और इस, इस पशु मेले को कौन देखता है? इस पशु मेले को देखता है पशुपालन विभाग। कौन देखता है? पशुपालन विभाग इसका आयोजन करवाता है। और उसमें कई तरह के की ऊंट, घोड़े, इस तरीके से रेसिंग होती है घोड़ों की, जो वहाँ के आ, जो घोड़े हैं उस तरीके मालानी के वो घोड़े वहाँ पे भागते हैं। उसके बाद ऊँट होते हैं अलग अलग प्रकार के, उनकी खरीद फरोख्त मतलब खरीद भी बेचान भी होता है उनका, that means लोग खरीदते हैं जिसको पसंद हो, और इस तरीके से अपने अपना प्रदर्शन वहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो उसको बोला मल्लीनाथ पशु मेला भी बोल सकते हैं, तिलवाड़ा पशु मेला भी बोल सकते हैं। तिलवाड़ा जगह पे हुआ है और ये मल्लीनाथ जी के लिए कहते हैं। मल्लीनाथ जी जब आ, आ, गद्दी पर आसीन हुए थे तब हज़ारों लोग आए थे, और और जो आसीन हुए थे तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा प्रोग्राम रखा गया था, हज़ारों लोग आए थे। और जब वो समाप्त हुआ प्रोग्राम, जब समाप्ति हुई तब घर लौटते समय लोगों ने अपनी अपनी सवारी, जो भी सवारी थी, कोई ऊँट लेके आया था, कोई घोड़ा लेके आया था, कोई आ, बैल लेकर आया था रथों के साथ, बड़े बड़े बैल, तो उन्होंने अपने सवारियों को एक्सचेंज कर लिया था। किसी ने ऊँट किसी को दे दिया, किसी ने उसको बैल दे दिया, आपस में किसी ने घोड़ा दे दिया। तो इस तरीके से वहाँ पे एक इस तरीके से जब गए तो वो सब अलग अलग पशु लेके गए, जो लेकर आए थे वो किसी और को भेंट करके दूसरे का लेके गए। इस तरीके से हुआ था। तब तब से ये रीत चली आई। और जब मल्लीनाथ जी के याद में वहाँ पे तिलवाड़ा में पशु मेला लगाया जाता है, राइट। कौन देखता है इसको? पशुपालन विभाग देखता है, ठीक है। रावल जो मल्लीनाथ जी थे, एक बहुत ही पराक्रमी थे, उनके नाम से किया गया। ओके, थर्ड क्वेश्चन, तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता की भक्ति में गाया जाता है? 2018 का सवाल है, सबको ही पता है। तेरह ताली नृत्य रामदेव जी के लिए किया जाता है। रामदेव जी के लिए तेरह ताली नृत्य किया जाता है। लोक देवता फेमस है रामदेव जी, आप सबको ही पता है रामदेवरा, और रामदेव जी के बारे में मैं उस क्लास के अंदर बता चुका हूँ। और ये तेरह ताली जो नृत्य है थोड़ा कठिन है, काफ़ी कठिन है, औरतों के द्वारा किया जाता है। कामदा, कौन? कामदा जनजाति के द्वारा किया जाता है, राइट। ये कामदा जनजाति को क्या बोलते हैं? सांप वाले, मतलब सफेरे टाइप होते हैं ना, सांप वाली जनजाति, उन उस नाम से पुकारा जाता है कामदा जनजाति। ये तेरह ताली नृत्य करती है। ऐसे तो सारी करते हैं, भील और इस तरीके से करते हैं, लेकिन स्पेशली इनका है तेरह ताली, ठीक है। और इनकी सबसे फेमस जो नृत्यांगा हुई है, जो फेमस नृत्यांगना हुई है तेरह ताली, जिसने इसको विश्व प्रख्याति दिलाई है और लोग जानने लगे हैं तेरह ताली को, वो है मांगी बाई। याद रखना इनका नाम ये भी सवाल मैं आगे दिखा दूंगा, आप जब नृत्य और ये पढ़ाऊंगा, मतलब इसके बारे में बताऊंगा तब ये बहुत ज़्यादा फेमस है मांगी बाई, ठीक है, बहुत फेमस कलाकार है मांगी बाई जी। ओके, ये है तेरहताली, किसके लिए? रामदेव जी के लिए। नेक्स्ट, लंगूरिया गीत, गीत निम्न में से किस देवी से संबंधित है? या देवी पे आ गया है, किस देवी से संबंधित है लंगूरिया गीत? लंगूरिया हनुमान जी के लिए लंगूरिया नाम से एक नाम, जो लंगूरिया नाम रखा गया है, ये कहाँ पे? केला देवी, केला देवी जो कि करौली में है, करौली में केला देवी जी का क्या लगता है? मेला लगता है केला देवी जी का। उस मेले के अंदर लंगूरिया गाना, मतलब इस देवी के पूजा के लिए लंगूरिया गीत गाया जाता है। और ये लंगूरिया, जो लंगूरिया जिसको बोला जाता है, लंगूरिया बोला जाता है हनुमान जी को बोला जाता है। किसके प्रतीक माना जाता है? हनुमान जी को। वहाँ पे मंदिर है लंगूरिया हनुमान जी का करौली में, केला देवी जो मंदिर है उसके पास, और वहाँ पे ये इसलिए उसके नाम से ये गाना गाया जाता है, ठीक है। याद रखना, जब लंगूरिया नाम आए तो आपको याद रखना है केला देवी जी, ठीक है, करौली में। तेजाजी के चबूतरे को थान तथा पुजारी को क्या कहा जाता है? ये 2018 की भर्ती में सवाल है, 2019 की भर्ती में सवाल है कि तेजाजी महाराज है, उनके चबूतरे को थान, ये भी लोक देवता है, उनके थान कहा जाता है, चबूतरे को थान कहा जाता है। ये भी सवाल आ सकता है, चबूतरे को क्या कहा जाता है? उनको थान कहा जाता है। तथा पुजारी को कहा जाता है घोड़ला। क्या कहा जाता है? घोड़ला, ठीक है। पुजारी को क्या बोला जाता है? घोड़ला बोला जाता है, राइट। याद रखना है आपको। तेजाजी के बारे में भी आपको याद रखना है कि जन्म इनका खरनाल में हुआ था, सबको याद ही होगा, पता ही होगा, काफ़ी फेमस है। खरनाल में ही इनका मेला लगता है, राइट। विवाह इनका, जो कई बार ऐसे सवाल आ रखे हैं, लोग ध्यान नहीं देते, पेमल दे से हुआ था, वाइफ थे इनके विवाह। और इनको एक नाम से और पुकारा जाता है, वो याद रखना, धोलिया वीर। ये दो नाम ऐसे याद रख लेना, धोलिया वीर इसलिए कह रहा हूँ, घोड़ला में हुआ था, धोलिया वीर इनको नाम से भी पुकारा जाता है, ठीक है। ये याद रखना, दोनों मिक्स मत करना। घोड़ला तो किसको कहा जाता है? पुजारी को, और इनको दूसरे नाम, तेजाजी को दूसरे नाम से पुकारा जाता है, धोलिया वीर भी कहा जाता है, ठीक है, ओके। लोक देवता गोगा जी डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार किस शासक के समयकालीन थे? किस शासक के? ये सवाल जस्ट अभी मैं बताया था आपको, 2019 का सवाल है, और वो थे महमूद गजनवी के, ठीक है। जस्ट बताया था, डॉक्टर दशरथ शर्मा ने बताया था कि ये उन्होंने रिसर्च करके पता लगवाया था कि महमूद गजनवी के समकालीन में ये थे, ठीक है, ओके। कौन सा युग्म गलत सुमेलित है? तो पाबूजी कोली में, सॉरी कोलू गांव है फलोदी के अंदर, कोलू में पाबूजी का जन्म हुआ था। तेजाजी का खरनाल जस्ट अपन ने पढ़ा ही है अभी। गोगा जी का दतरेवा, जस्ट ये भी बात अपन ने पढ़ी है, ये तीनों बात आपने पढ़ी है। लेकिन मल्लीनाथ जी का गागरो नहीं है, तो इसका आंसर तो ये है कि ये, ये युग्म गलत है। मल्लीनाथ जी का गागरो नहीं है, मल्लीनाथ जी का बाड़मेर के अंदर ही, सिवाना तहसील के अंदर गोपड़ी गांव है। कौन सा है? गोपड़ी गांव, ठीक है। ये आप रखे याद रखना ताकि अगली बार कोई चेंज कर दे तो ये आ जाएगा, ठीक है। चेंज इन्हीं में से होगा। ये 2019 में पूछा गया था, देखना प्रलय के, प्रलय के अंदर सातवां क्वेश्चन, सेम आठवां सेम क्वेश्चन 2018 की भर्ती में, इलेक्ट्रीशियन की भर्ती में सेम। कौन सा सुगम गलत है? पाबूजी का सही था, खरनाल सही था, गागरोन, ये देखो मलीना, देखो रिपीट हुआ क्वेश्चन, वापस रिपीट हुआ, सेम के सेम क्वेश्चन रिपीट किए जाते हैं अधीनस्थ बोर्ड के। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, नेजा, जम्मा और रखिया किस स्थानीय लोक देवता से संबंधित है? तो ये सारे के सारे रामदेव जी से संबंधित है। नेजा उन, उनके ध्वज को कहते हैं, मैंने बताया ये एक क्लास में आपको पढ़ा, वो बताया भी था वहां पे मैंने। जम्मा जो रात्रि, इनका रात्रि जागरण होते हैं उसको जम्मा कहते हैं। और क्या रहा? रिखिया, रिखिया जो मेघवाल जाति होती है, मेघवाल जाति के जाति के भक्त जो इनके होते हैं उन भक्तों को क्या कहा जाता है? उन भक्तों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ये थोड़ी राइटिंग खराब है हिंदी में। उन भक्तों को कहा जाता है रिखिया कहा जाता है, ठीक है। नेजा उनके ध्वज को कहा जाता है, जम्मा और रिखिया इनके भक्तों को कहा जाता है। मेघवाल जनजाति के जो भक्त होते हैं उनको कहा जाता है रिखिया, ठीक है। रामदेव जी के संबंधित है ये। दसवां, तेरह तारीख नृत्य किस लोक देवता के प्रति सेम 2018 में फिर पूछा गया। तीसरा क्वेश्चन मैंने करवाया था, तीसरा क्वेश्चन कहाँ भैया? तीसरा कब पूछा गया था? 2018 के फिटर में ये पूछा गया था। और यहाँ पे दसवां क्वेश्चन को पूछा गया था, सेम तो रिपीट नहीं हो रहा है, ये सेम ही रिपीट हो रहा है 2018 के, ठीक है। इसको कर दो, ये सेम हो गया। तो इसका आंसर क्या है? तेरह ताली रामदेव जी का, ठीक है, ये सेम हो गया। चलो नेक्स्ट, आसिंद भीलवाड़ा निम्नलिखित में किस लोक देवता? देखो प्रयोगशाला की सहायक भर्ती थी 2022 में पूछा गया था, आसिंद भीलवाड़ा में निम्नलिखित में से किस लोक देवता संबंधित है? तो यह देवनारायण जी के संबंधित है। देवनारायण जी की फड़ सवाल कई बार आ चुके हैं। आसिंद भीलवाड़ा के अंदर है आसिंद, ठीक है, देवनारायण जी के लिए फेमस है। आसिंद में इनका मंदिर है, राइट। और इन्होंने क्या किया था? इन्होंने एक तो मंडल झील बनाई थी, क्या बनाई थी? मंडल जी, देवनारायण जी गुजर थे, मंडल जी गुजर परिवार से संबंधित थे, इसलिए मंडल झील की स्थापना, बहुत विशाल का झील है, उसकी स्थापना इन्होंने की थी। वैसे इनका मूलतः स्थान कहाँ था? मूलतः स्थान इनका अजमेर की नाग पहाड़ी। कौन सी? नाग पहाड़ी, नाग पहाड़ी जो कि इनका मूल स्थान के रूप में जाना जाता है, मूल स्थान के रूप में जाना जाता है। अजमेर की नाग पहाड़ी याद करो, लूनी नदी का जो प्रवाह केंद्र है नाग पहाड़ी से ही निकलता है अजमेर की, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। देवनारायण जी, देवनारायण जी की फड़ होती है, इस पे भी सवाल कई बार आए हुए हैं। देवनारायण जी की फड़ की जी की फड़, ठीक है, जो बोपे भोपे द्वारा गाई जाती है, इनकी फड़ गाई जाती है और ये सबसे बड़ी फड़ों में सबसे बड़ी फड़ है, ये भी याद रखना। पूछा जाए कि किस लोक देवता की फड़ सबसे बड़ी फड़ है तो ये है, और बहुत ज़्यादा लोकप्रिय भी है, बड़ी के साथ साथ लोकप्रिय भी है। लोकप्रिय तो लगभग सबकी है। राजस्थान में सबसे सबसे बड़ी और सबसे लोकप्रिय फड़ किसकी है? देवनारायण जी की फड़, जो आसिंद भीलवाड़ा में उनका मंदिर है। मंडल झील का उन्होंने स्थापना करवाई थी और मूल स्थान उनका अजमेर की नाग पहाड़ी पर है। ओके, ठीक है, नेक्स्ट। 2022 के प्रथम प्रश्न पत्र में कंप्यूटर अनुदेशक के अंदर ये पूछा गया था, लंगुरिया गीत किस मेले का आकर्षण है? तो फिर याद रखना आपको किसका, केला देवी जी का मेला है लंगुरिया। जस्ट अपने बात करी थी, सेम क्वेश्चन रिपीट किया गया दो क्वेश्चन नंबर चार जो अपने पढ़ा था उसकी तरह। ठीक है, लंगुरिया हनुमान जी के नाम को उनके प्रतीक को बताया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान कौन से लोक देवता को धोलिया वीर के नाम से जाना जाता है? तो देखो जो जस्ट मैंने आपको बताया था, ये भी कंप्यूटर अनुदेशक में पूछा गया था। तो क्या नाम है इनका? तेजाजी। तेजाजी को दूसरा नाम क्या कहता है? धोलिया वीर। उनके थान को बोला जाता है, जहाँ पे आ, मंदिर होता है उनको थान बोला जाता है, और आ, उनकी जो पूजा करता है उनको घोड़ला बोला जाता है। ये अपने जस्ट पढ़ा था। ठीक है, कौन से लोक देवता को ऊंटों का देवता कहा जाता है, के रूप में पूजा जाता है? ये भी 2021 के अंदर सवाल पूछा गया था। तो कौन से देवता को, वो लोक देवता को ऊंटों का देवता कहा जाता है? तो उनका नाम है पाबूजी। पाबूजी को ऊंटों का देवता या पशुओं का देवता के रूप में जाना जाता है। और पाबूजी की घोड़ी थी जिनका नाम था, क्या नाम था? सवाल आ रखा है, कई बार कहा रखा है, केसर कालमी। ठीक है, केसर कालमी, ये नाम याद रखना। एक तो पाबूजी, पाबूजी कौन थे? पाबूजी लोक देवता थे, जिनका जन्म कहाँ हुआ था? उनका जन्म हुआ था कोलू के अंदर, कोलू जो कि फलोदी में है। ठीक है, फलोदी के अंदर कोलू है, वहां उनका जन्म हुआ था। ये कौन सी शाखा में आता है? ये राठौड़ों की शाखा में, कौन सा? धांधलोत में आते हैं। किसमें आते हैं? धांधल राठौड़ थे, धांधलोत में आते हैं। ठीक है, धांधलोत शाखा के अंदर आते हैं राठौड़ों की। ये भी सवाल आ सकता है। बाबूजी धांधलोत शाखा राठौड़ों की शाखा है। सियाह की, राठौड़ों की जो सियाह की शाखा है उसमें धांधलोत शाखा के अंदर बाबूजी आते हैं। कोलू फलोदी के अंदर इनका जन्म हुआ था। इनकी घोड़ी का नाम केसर कालमी है। और इनकी लड़ाई जो वो कहाँ कैसे इनकी जो समाधि वीर गति कहाँ हुई थी इनकी? इनकी वीर गति हुई थी, इनकी वीर गति हुई थी देचू के अंदर। देचू गांव है जोधपुर के पास, ठीक है, वहाँ ये वीर गति हुए थे। और सामने कौन था इनसे लड़ते हुए? वो था जिंदराज, जिंदराव खींची, जिंदराव खींची जो इनका जमाई भी था। ठीक है, जिंदराव खींची, ओके, याद रखना। केसल काल में घोड़ी थी, जो किसकी थी घोड़ी ये और किसने दी थी? देवल चारनी का नाम भी याद रखना, देवल चारनी। बाकी बाबूजी के बारे में बहुत चीज़ें पढ़ रखे होंगे आपने। कैसे घोड़ी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो उस तरीके से याद रखता है, उनको घोड़ी का नाम याद रखना। केसर काल में जो देवल देवल चारनी की थी और उन काली घोड़ी थी बहुत सुंदर, वो उनका दिल आ गया था, उन्होंने इसको दे दी थी, देवल चारनी ने बाबूजी को दे दी थी। और बाबूजी और फिर इस घोड़ी को लेकर जिंदराव खींची के बीच में युद्ध हुआ था और ये वीर गति को देचू के पास जोधपुर के अंदर गायों को बचाते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए थे, ठीक है। दांदलोट शाखा के राठौड़ वंश के थे, ओके। एक और चीज जो इनके लिए सबसे याद रखना है आपको पाबूजी के लिए कि राजस्थान में सबसे छोटी, राजस्थान में सबसे छोटी फड़ किसकी है? तो छोटी फड़ है पाबूजी की फड़ है, ठीक है। किसकी है? पाबूजी की। राजस्थान की सबसे छोटी फड़ है पाबूजी की फड़। सबसे बड़ी किसकी थी? देवनारायण जी की। सबसे छोटी किसकी थी? पाबूजी की। और दूसरी बात, इनकी फड़ के साथ जो वाद्य यंत्र बजाया जाता है उस वाद्य यंत्र को क्या बोलते हैं? रावण हत्ता। ये भी सवाल आप लोगों ने देखा ही होगा, कई बार पूछे गए। रावण हत्ते कोई प्रयोग करते हैं वो पे, और जब इनके साथ इनकी फड़ को गाया जाता है रावण हत्ते के साथ गाया जाता है। और एक और बात, जो गीत है, जो पाबूजी का गीत गाया जाता है उसको बोलते हैं ब्यावले। क्या बोलते हैं? गीत नहीं बोलते, वो बोलते हैं इसको ब्यावले। क्या बोलते हैं? ब या बोले, ये एक मिनट, छोटा। और उनके गीत को गीत नहीं बोल के क्या बोलते हैं? ब्यावले बोलते हैं। ये भी शब्द याद रखना, कई बार पूछा गया है, ठीक है, ओके। एंड लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का क्या है? तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता की योगोश, यशोगान किया जाता है? तो वो किया जाता है रामदेव जी का। बार बार बता चुका हूं मैं आपको। ये क्वेश्चन नंबर सेम आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड था, ये देखो 2021 में पूछा गया था, ठीक है। इस बार से ये ग्राम सेवक की भर्ती में पूछा गया था। और कहाँ गया, कहाँ गया तेरह ताली का, ये रहा तीसरा, ठीक है, ये 2018 में पूछा गया था, ओके। तो ये देख लो, अभी ये जो 15 क्वेश्चन किए उसके अंदर भी आपको मैंने बार बार बोला रिपीट क्वेश्चन है, ये सारे वो क्वेश्चन है जो देवी देवताओं के बारे में पूछे गए अभी तक अधीनस्थ बोर्ड के एग्जाम में, जो मैंने अभी तक निकाला है उसमें से हो सकता है 4-5 क्वेश्चन इसमें एक्स्ट्रा भी हो जो मेरे मिस हो गए हो, लेकिन कोई बात नहीं, मैंने जो करने की कोशिश की उसको इकट्ठा करके लाया। ऐसे ही ऐसा मैं लोक नाट्य लोकगीत के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, ये 15-20 मिनट का 15-20 मिनट की वीडियो बनाएंगे। इससे क्या है कि आपकी तैयारी जो आप कर रहे हो उसमें आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आए और आपको पता चले इस तरीके के सवाल आए और रिपीट होंगे ही होंगे, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ। उसके साथ साथ मैं आपको और भी चीज़ें बताता जा रहा हूँ जिससे क्या होगा वो रिपीट नहीं हो और उसके जैसा दूसरा आ जाए। जैसे अभी गोगा जी का बताया मैंने, धोलिया वीर भी कहा जाता है, तो धोलिया वीर का सवा-, सवाल आ गया। या तेरह ताली नृत्य ही नहीं पूछ के बोले कौन सी जाति के द्वारा किया जाता है, तो कामदा जनजाति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी हेल्प करने की कोशिश है OneExam.in की समस्त टीम की तरफ से। आप लाइक सब्सक्राइब चैनल को कीजिए और नीचे कमेंट कीजिएगा कि ये वीडियोस आपके काम आ रहे हैं कि नहीं, उस अकॉर्डिंग ही वीडियो को कंटिन्यू किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट टॉपिक के साथ।